नमस्कार, प्रतिभा किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे chicken do pyaza. Chicken do pyaza बनाने के लिए हमें इन सामग्रियों की ज़रूरत है। अगर हम दो किलो चिकन लेंगे तो उसमें हम डेढ़ किलो प्याज डालेंगे और उसमें हम डालेंगे खड़े मसाले, जिसमें हम डालेंगे जीरा, सहजीरा, लौंग, काली मिर्च, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, सूखा मिर्चा और तेज़पत्ता और लहसुन, अदरक, गरम मस, मीट मसाला, स्वाद अनुसार नमक। अब हम देखिए कढ़ाई गरम, उसमें तेल डालेंगे। आवश्यकता अनुसार तेल डाल देंगे। तेल डाल दिए, अब तेल को गर्म होने देंगे। तेल थोड़ा गर्म हो जाएगा। देखिए अभी गर्म हो रहा है तेल। देखिए गैस को हम तेज़ कर देंगे और देखिए तेल हमारा गर्म हो रहा है। देखिए अब तेल गर्म हो गया। अब उसमें हम डालेंगे सारे खड़े मसाले। पहले हम इसमें डालेंगे जीरा। देखिए जीरा तड़कने लगा। अब सब खड़े मसालों को हम तेल में डाल देंगे। देखिए जब खड़े मसालों का सारा फ्लेवर तेल में आ जाएगा, देखिए इस तरह से हम डाल देंगे उसमें सारे मसालों को। बस एक मिनट के लिए नहीं, ज़्यादा देर, हल्का सा बस हल्का ब्राउन होगा तब उसके बाद उसमें हम देखिए तेज़ पत्ते को डाल देंगे, वो भी हो गया। अब हम इसमें डाल, हल्का ब्राउन होने के बाद उसमें डाल देंगे चिकन। जो चिकन को हम धुल के साफ़ करके रखे हुए थे उसको हम तेल में फ्राई करने के लिए डाल देंगे। देखिए इस तरह से हम थोड़े थोड़े चिकन को तेल में डालेंगे और chicken do pyaza बनाने में बहुत ही खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। इसको ज़रूर आप बनाइएगा। इस तरह से चिकन को हम तेल में डाल देंगे और तेल के साथ इसको हम पहले फ्राई कर, फ्राई करेंगे, जिससे हम मसालों का जो फ्लेवर है, खड़े मसालों का, वो चिकन में मिल जाएगा और चिकन बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। इस तरह से हम ज़्यादा देर नहीं, थोड़ी देर, केवल दो मिनट के लिए इसको हम तेल के साथ फ्राई करेंगे। इस तरह से हम खड़े मसालों में चिकन को मिला लेंगे और इस तरह से इसको हम फ्राई करेंगे। इस तरह से मिल गया, देखिए तेल इस तरह मिल गया। अब उसमें हम डालेंगे दो चम्मच, दो दो टीस्पून हम उसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। देखिए इस तरह से हल्दी पाउडर डाल के हम हल्दी पाउडर के साथ और तेल और चिकन को सबको एक साथ मिला, मिलाएँगे और दो मिनट के लिए इसको हम हल्का सा तलेंगे इसके साथ में। देखिए इस तरह से हम चिकन को अच्छी तरह से तलेंगे। देखिए chicken do pyaza बनाते समय हम प्याज को पहले नहीं डालते हैं, पहले चिकन को डाल देते हैं। चिकन को तेल के साथ थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं, जिसमें इसमें मसालों की खुशबू अच्छी तरह से आने लगती है। अब उसमें हम डालेंगे प्याज।
दो मिनट फ्राई करने के बाद अब उसमें हम प्याज डाल देंगे। chicken do pyaza बनाने में प्याज की मात्रा हमेशा हम ज़्यादा रखते हैं। अगर हमको दो किलो चिकन बनाना हो तो दो किलो प्याज भी हम डाल सकते हैं, लेकिन डेढ़ किलो भी डाल देते हैं। इसलिए हम हम दो किलो चिकन में डेढ़ किलो प्याज डाल रहे हैं और इसको हम अच्छी तरह से इसको मिलाएंगे चिकन के साथ। देखिए इस तरह से हम इसको मिला देंगे और उसमें हम खड़े लहसुन को भिगो के छील लिए थे, उसको हम छीलने के बाद हम खड़े लहसुन को इसमें डालेंगे। इसमें हम लहसुन का पेस्ट नहीं बनाएंगे। अब अदरक को छोटे टुकड़ों में काटे थे, उसको भी इसमें डाल देंगे। चिकन में इन सबको हम डाल देंगे। अब हम तेल, अब हम तेल तो डालेंगे के साथ में सारे मसालों के साथ, खड़े मसाले सबके साथ उसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। स्वाद अनुसार नमक डालने के बाद चिकन को हम अच्छी तरह से खड़े मसाले, अदरक, लहसुन और इन सब के हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डाल के अच्छी तरह से इसको हम मिलाएंगे। देखिए इस तरह से हम सबके साथ में अच्छी तरह से मिलाएंगे। देखिए कितना अच्छा से ये मिल गया। जब अच्छी तरह से मिल जाएगा और दो मिनट इसको हम एक साथ फ्राई कर लेंगे, तल लेंगे इसको, प्याज के साथ भी तलेंगे इसको। फिर तलने के बाद इसको हम देखिए इस तरह से पंद्रह मिनट के लिए इसको हम ढक कर रख देंगे। अब देखिए पंद्रह मिनट हो गया है। देखिए इस तरह से अब जो प्याज है वो प्याज का जो पानी होता है वो ढकने के बाद, क्योंकि नमक डाल के इसको हम ढक दिए थे तो प्याज जो है उसका पानी इसमें निकल गया है। प्याज जो है पानी छोड़ दिया है। अब प्याज के पानी में ही चिकन को पकाएंगे। थोड़ा चिकन पक भी गया है देखिए इसमें प्याज के साथ में इस तरह से प्याज के पानी में पक गया। अब उसमें हम डालेंगे मीट मसाला। मीट मसाले के साथ हम एक मिर्चा पाउडर, गरम मसाला और कश्मीरी मिर्च भी डालें। इसको हम इसमें डाल के साथ में मिलाएंगे चिकन के साथ में। देखिए इस तरह से हम अच्छी तरह से चिकन के साथ इन मसालों को हम मिलाएंगे। देखिए सब मसाले हैं इसमें, खड़े मसाले भी हैं, पिसे मसाले हैं, नमक है, सब चीज़ें इसमें। सारे खड़े मसालों के साथ लहसुन, अदरक सब उसी तरह से डालें, कोई भी पीस के पेस्ट बना के नहीं डालेंगे। और इसमें पहली बात इसमें पानी भी नहीं डालेंगे। जो प्याज का पानी निकला हुआ है उसी में हम चिकन को पकाएंगे, एकदम पानी का यूज़ नहीं करेंगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। इसको आप रोटी चाहे पराठे चाहे चावल किसी के साथ भी खाइए, ये बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, बहुत स्वादिष्ट। ज़रूर एक बार बनाइए और खाइए। देखिए अब ये इसको हम दस मिनट के लिए ढक के रख देंगे, जिससे मसालों का फ्लेवर भी उसमें अच्छी तरह से आ जाएगा। जो हम पीसे मसाले डाले हैं, देखिए अब दस मिनट हो गया, मेरा ये chicken do pyaza बन के तैयार हो गया है और ये बहुत अच्छी तरह से गल गया बिना पानी डाले, क्योंकि जो प्याज से पानी निकले थे उसी में ये गला है। देखिए कितना अच्छा देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है और खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। देखिए अब बन के ये तैयार हो गया है, सब मसालों का फ्लेवर इसमें आ गया, सब मिल गया है इसमें, खड़े मसाले, पीसे मसाले सब। देखिए लहसुन अदरक सब चीज़ मिल गया है अच्छी तरह से। अब इस बन के तैयार हो गया है chicken do pyaza. देखिए कितना अच्छा है।
देखिए, अब इसको हम सर्व करेंगे। देखिए, हमारा chicken do pyaza बन के तैयार है। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।